हेलो एवरीवन, मैं हूं अभिषेक गुप्ता और आप सभी का GATE Academy Plus में स्वागत है। ओके, देखिए प्रीवियस लेक्चर में हम लोग क्या क्या देखे थे, हम लोग modification of gas power plant देख रहे थे। उसमें से हमने कवर कर लिया है regenerative and intercooler and third one is reheater करेंगे। ओके, Reheater देखेंगे आज की क्लास में हम लोग Reheater कैसे वर्क करता है और इससे क्या इफेक्ट होने वाला है गैस पावर प्लांट में। ठीक है, इससे पहले आप सभी वीडियो देख लीजिए, सिंपल ब्रेटन साइकिल क्या होता है, गैस पावर प्लांट कैसे वर्क करता है, है ना। उसके बाद आप ये वीडियो देख सकते हैं, फिर आपको समझ आएगा कि एक्चुअली हो क्या रहा है। ठीक है, कैसे हमने मॉडिफिकेशन किया है। क्लियर that? तो आपको क्या करना है, पहले आपको प्रीवियस लेक्चर देखना है जिसमें हम लोग ब्रेटन साइकिल, उसका थर्मल एफिशिएंसी का डेरिवेशन किए थे, then after उसका एक्चुअल और आइडियल केसेस बताया था मैंने आप लोग को एंड प्रोसीजर बताया था। Then after हमने क्या किया था, न्यूमेरिकल सॉल्व किए थे। फिर उसके बाद हम देखे, देखे थे कि with regenerator, then after intercooler, आज देखेंगे Reheater. ठीक है, मॉडिफिकेशन कहने का मतलब ये है कि पावर प्लांट में आप क्या चेंजेस करेंगे जिससे आपका पावर प्लांट का थर्मल एफिशिएंसी कैसे इंक्रीज होगा एंड वर्क नेट कैसे इंक्रीज होगा। ठीक है, तो ओके चलो स्टार्ट करते हैं फिर। Open cycle gas turbine with reheater. तो what do you mean reheater? आप सबसे पहले आपके माइंड में क्वेश्चंस आएगा Reheater क्या होता है और कैसे इसमें क्या इफेक्ट होने वाले हैं। तो हम पहला पॉइंट जो मेरा रहता है, पहला पॉइंट क्या रहता है अपना, अपना पहला पॉइंट ये है कि एम, इससे क्या होने वाला है, एम देखते हैं। तो to increase specific fic work net of the power plant, okay, of the gas power plant कर लीजिए, gas power plant, of the gas power plant. Clear? तो क्या इंपॉर्टेंट है, हम यहां पर इंक्रीज करने वाले हैं स्पेसिफिक वर्क नेट। क्या इंक्रीज करने वाले हैं? Specific work net, that means work done आप कैसे इंक्रीज करेंगे। हम रीहीट के रीहीट की रीहीट यूज करके हम क्या करने वाले हैं, वर्क नेट इंक्रीज करने वाले हैं। तो कैसे इंक्रीज होगा, हमें पता है कि W net W net is equal to क्या होता है, W T minus W C. What is the W net? W net क्या है? Total net work done of the power plant. Okay, and W T क्या है आपका? डब्ल्यू टी क्या है? Turbine work. And W C क्या है आपका? कंप्रेसिव वर्क या कंप्रेशन वर्क। ठीक है, तो आप डब्ल्यू नेट को कैसे इंक्रीज करेंगे? फर्स्ट केस हम ये कर सकते हैं क्या, डब्ल्यू नेट कैसे इंक्रीज होगा? फर्स्ट केस हम क्या करेंगे, डब्ल्यू टी को इंक्रीज कर सकते हैं। ठीक है, डब्ल्यू टी को हम क्या करेंगे, टरबाइन वर्क को इंक्रीज कर सकते हैं एंड कंप्रेसर वर्क को कांस्टेंट रख सकते हैं। ठीक है, हमने क्या किया, फर्स्ट डब्ल्यू टी को इंक्रीज किया और कंप्रेसर वर्क को क्या किया, कांस्टेंट रखा, जिससे हमारा क्या हुआ, डब्ल्यू नेट की वैल्यू इंक्रीज हो गई। सेकंड टाइम, सेकंड और क्या कर सकते हैं आप लोग, हम ये कर सकते हैं डब्ल्यू नेट को इंक्रीज करने के लिए हम टरबाइन वर्क को क्या कर देते हैं, कांस्टेंट रख देते हैं। टरबाइन वर्क को क्या किया मैंने, कांस्टेंट रखा एंड कंप्रेसर वर्क को हमने यहां पर डिक्रीज कर दिया। क्या कर दिया, कंप्रेसर वर्क को डिक्रीज कर दिया। ठीक है, कंप्रेसर वर्क क्या हुआ, डिक्रीज हुआ, तो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा आपका, डब्ल्यू नेट इंक्रीज हो जाएगा। यहां तक क्लियर हुआ? तो देखिए, देखिए अब रीहीट में क्या होने वाला है, रीहीटिंग में क्या होने वाला है, रीहीटिंग में हम क्या करेंगे, ये कंसेप्ट फॉलो करेंगे, दिस इज, ठीक है, दैट मीन्स कंप्रेसर वर्क को कांस्टेंट रख के हमने क्या, हम क्या करने वाले हैं, टरबाइन वर्क को इंक्रीज करने वाले हैं। ठीक है, तो अगेन इसको हम और क्या लिख सकते हैं, to increase turbine work and keeping compressor work, compressor work. तो हमें माइंड में ये सेट हो गया कि हम रीहीट में क्या करने वाले हैं, टरबाइन वर्क को इंक्रीज करने वाले हैं। क्या करने वाले हैं, टरबाइन वर्क को इंक्रीज करने वाले हैं, जिससे हमारा ओवरऑल साइकिल में डब्ल्यू नेट की वैल्यू क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। ठीक है, तो देखते हैं फिर नेक्स्ट हम इस रीहीटर को किस पॉइंट पर बनाना पड़ेगा। तो बेसिकली मैं आप लोगों को बता देता हूं, जैसे ही आप टरबाइन से एग्जॉस्ट करते हैं गैसेस को, डायरेक्ट वहां कहां रिजेक्ट करते हैं हम, एटमॉस्फेरिक में। कहां रिजेक्ट करते हैं, एटमॉस्फेरिक में। अब क्या करूंगा, वो जो गैस हम एग्जॉस्ट किए फ्रॉम टरबाइन उसको हम रीहीट करेंगे, रीहीट करेंगे एंड वहां पर हम हीट सप्लाई करेंगे, देन आफ्टर क्या होगा, गैस का टेम्परेचर इंक्रीज होगा एट कांस्टेंट प्रेशर, ठीक है। फिर उसके बाद उसको फिर अगेन हम सप्लाई करेंगे सेकंड टरबाइन में, जिससे हमको वर्क मिलेगा। तो ये मॉडिफिकेशन हम यहाँ देखने वाले हैं। क्लियर डैट? तो समझ आ गया आपको कि मेन ऑब्जेक्टिव क्या है आपका रीहीटिंग के केस में, कि टरबाइन वर्क को कैसे इंक्रीज करें और उसको हम रीहीटर के रीहीटर यूज करके हम क्या करेंगे, टरबाइन वर्क को इंक्रीज करेंगे। किस पॉइंट पर यूज करना है रीहीटर को, after, after turbine exhaust gases. Okay clear. चल फिर, चलो फिर हम देखते हैं कि आपका स्कीमेटिक डायग्राम क्या होने वाला है, ठीक है। तो देखिए, जैसे basic simple Rankine, simple Brayton cycle क्या होता है उसके अकॉर्डिंग हम आगे बढ़ेंगे। तो देखिए मैं यहाँ पर बनाने वाला हूँ, अ, सिंपल ब्रेटन साइकिल और आपका रीहीट कहाँ यूज होने वाला है, देखिए अच्छे से समझिएगा, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल मेरे को ये बताइए, ये क्या रहता है आपका, दैट इज अ एटमॉस्फेयर, ठीक है। ये क्या रहता है आपका एटमॉस्फेरिक, ठीक। ओपन साइकिल है तो एटमॉस्फेरिक से हम लोग एयर इनटेक करेंगे, that is a atmospheric, okay. Then अब क्या करेंगे, यहां से हम एयर सप्लाई करेंगे कहाँ, कंप्रेसर पर। तो ये हो गया आपका एयर सप्लाई हो जाएगा आपका कंप्रेसर पर, ठीक है। तो कंप्रेसर क्या करेगा, उस एयर को कंप्रेस करेगा एट अ आइसेंट्रोपिक प्रोसेस। कहने का मतलब है ये है reversible adiabatic process, reversible adiabatic process, okay. तो देखिए ये हो जाएगा आपका कंप्रेसर, ये क्या हो जाएगा आपका कंप्रेसर, ठीक है। ये पॉइंट हो गया आपका inlet point, that is point number one, that is point number one, and temperature is T one, pressure is P one, and mass of air क्या हो जाएगा ये, that is air supply to the compressor. अब कंप्रेसर इस एयर को कंप्रेस करेगा और इसका प्रेशर और टेम्परेचर को क्या करेंगे हम लोग, इंक्रीज करेंगे एट आइसेंट्रोपिक प्रोसेस। ये हो गया डब्ल्यू सी। यहां तक सभी को क्लियर है। फिर देखते हैं आगे बढ़ते हैं, ठीक है। आगे देखिए, इसके बाद आफ्टर कंप्रेसर कौन सा डिवाइस अटैच करने वाले हैं हम लोग, कौन सा डिवाइस अटैच करने वाले हैं हम, यहाँ अटैच करने वाले हैं कंबर्सन चैम्बर। ये हो जाएगा आपका कंबर्सन चैम्बर, ठीक है, ओके। देन फिर आपका कौन सा डिवाइस आता है यहाँ पर, यहां पर आएगा आपका टरबाइन। क्लियर। पिछला वीडियो देखिए, वहां से आपको क्लियर हो जाएगा arrangement of this components, okay. ये हो गया आपका टरबाइन। यहां तक बेसिक सभी को पता है क्या क्या होने वाला है प्रोसेस में आपका। That is point number two, that is point number two, that point pressure is P2, temperature is T2, pressure is P2 and temperature is T2। That means P2 is greater than P1 होगा कि नहीं होगा? यस सर होगा। T2 is greater than T1 होगा कि नहीं होगा? यस सर होगा। इसके बाद ये जो गैसेस आई, जो एयर आई है P2 and T2 air जो है, इसको हम कहां सेंड करेंगे? Combustion chamber. यहां हम क्या करते हैं, constant pressure heat addition add करते हैं, कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन, और मास ऑफ फ्यूल को एंट्री करते हैं यहाँ पास। That is a Q added at constant pressure heat addition, ठीक है। After this that is point number three, that is point number three. यहां पर आपको जो प्रेशर मिलेगा P3 and temperature जो मिलेगा वो T3, that is a high pressure temperature, ठीक है, हाई प्रेशर एंड टेम्परेचर। और जो गैसेस मिलने वाली यहाँ पर क्या मिलेगा आपको? गैस, ठीक है। तो high pressure high and high temperature gas को हम फॉलो करें, फ्लो करेंगे या सप्लाई करेंगे कहाँ? टरबाइन पर। तो टरबाइन क्या करेगा फिर इसको, इसको आइसेंट्रोपिक एक्सपांड करके वर्क प्रोड्यूस करेगा। क्लियर, यहां तक क्लियर हो गया होगा आपको। दिस इज, अब मैं क्या करने वाला हूं, अब आपका ये टरबाइन है, okay, T that means turbine, ठीक। अब क्या करने वाला है, एग्जॉस्ट ऑफ द टरबाइन। अब इसको हम लोग रीहीट करने वाले हैं। क्या करने वाले हैं? रीहीट कहने का मतलब again heat, okay, again heat, आपको यहां पर हीट सप्लाई करना पड़ेगा। तो मैं क्या करता हूं, इस गैस को फिर से कंबर्सन चैम्बर में फ्लो कर देते हैं। इस गैस को outlet of, outlet of turbine, इसे हम कहां फ्लो कर देते हैं, हम इसे फ्लो कर देते हैं कंबर्सन चैम्बर में, ठीक है। अगेन हीट करने, इसको बोलते हैं Reheater और कंबर्सन चैम्बर भी बोल सकते हैं, ठीक। ये हो जाएगा, दिस इज अगेन। अब क्या होने वाला है आपका, ये जो है आपका कंबर्सन, इसको पॉइंट नंबर हम दे देते हैं पॉइंट नंबर फोर। यहाँ का pressure P four and temperature क्या हो जाएगा टी फोर। आप जब एक्सपांड करेंगे टरबाइन में तो आपका टेम्परेचर क्या होगा, ड्रॉप हो जाता है, ठीक है, और प्रेशर भी क्या हो जाएगा आपका, ड्रॉप हो जाएगा, ओके। तो यहाँ पर जो कंबर्सन चैम्बर आया है दैट इज, इसको मैं क्या बोल रहा हूँ, Reheater, Reheater, ओके। तो Reheater में क्या करेंगे, अगेन हम लोग हीट सप्लाई करेंगे। अगेन क्या करेंगे यहाँ पास, heat supply, that is Q, Q two, और इसको हम दे देते हैं Q one, Q two and Q one. फिर क्या होगा, कंबर्सन चैम्बर में आप जब हीट देंगे इस गैसेस को, एग्जॉस्ट ऑफ द टरबाइन, ये क्या होगा, हीटअप होगा और इसका टेम्परेचर, टेम्परेचर क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा at a constant pressure, at a constant pressure. तो that is point number five, that is point number five, that is point number five, okay. तो यहाँ का टेम्परेचर क्या हो जाएगा, टी फाइव, okay, and P five, यहां तक क्लियर। फिर अगेन अब हमें इस पॉइंट पर जो गैसेस मिली है वो हाई टेम्परेचर और प्रेशर पर है, इसको हम कहाँ फ्लो करेंगे, सेकंड टरबाइन पर, जिससे हमको वर्क डन मिलने वाला है। ठीक, तो मैं यहां पर लगा देता हूं second turbine, this is a second turbine. Okay, ये हो जाएगा आपका turbine number two, turbine number two, ये टरबाइन नंबर वन हो जाएगा। ठीक, ओके। फिर अगेन अब एग्जॉस्ट ऑफ टरबाइन को हम इसको डायरेक्ट रिजेक्ट कर देंगे एटमॉस्फेरिक पर, डायरेक्ट हम रिजेक्ट कर देंगे एटमॉस्फेरिक पर। ओके, एटमॉस्फेरिक में हम लोग इसको रिजेक्ट कर देंगे। क्लियर। अब मेरे ख्याल से आपको ये कंसेप्ट क्लियर हुआ किस पॉइंट पर हम Reheater लगाएंगे। और इसको आप आपस में कपलिंग कर दो, इसको इसको हम क्या करेंगे, कपलिंग कर देंगे, जिससे आपका कंप्रेसर वर्क करेगा। कहाँ से वर्क लेगा, फ्रॉम टरबाइन से। ये हो गया आपका। और टरबाइन क्या होगा आपका, फाइनली वर्क डन प्रोवाइड करेगा। This is a W net, यहां से जो मिलेगा हमको ये डब्ल्यू टी वन हो जाएगा और this is W T two. Okay, समझ आया? ठीक है, that is point number six, that is point number six, clear that. ठीक है, अब इसको हम एग्जॉस्ट किए एटमॉस्फेरिक पर, यहाँ का pressure P six and temperature T six हो जाएगा। तो देखो बेसिक फिर से देखिए हम क्या करने वाले हैं। ये आपका simple arrangement of with regenerate Reheater, क्या हो गया, विथ Reheater. ठीक है, open gas turbine cycle with reheater, ये आपका स्कीमेटिक डायग्राम है। क्या किए, कंप्रेसर लिए, फिर उसके बाद कंबर्सन चैम्बर में गया, देन आफ्टर टरबाइन गया, टरबाइन के बाद फिर जो एग्जॉस्ट गैसेस है अगेन उसको हम लोग रीहीट किए with the help of combustion chamber. फिर अगेन क्या हुआ, उसके बाद हम फ्लो कर दिए टरबाइन पर, फिर टरबाइन वर्क दिए। टरबाइन का वर्क क्या होता है आपका, आइसेंट्रोपिक एक्सपांशन। कंप्रेसर वर्क क्या होता है, isentropic compressor. And heat addition and heat rejection क्या होगा, constant pressure heat addition and constant pressure heat rejection. तो मेरे ख्याल से ये जो डायग्राम बनाया हूं आप लोग को क्लियर है। अब इसके अकॉर्डिंग क्या करेंगे हम, इसके अकॉर्डिंग हम TS and PV diagram. आपको क्वेश्चन में क्या आएगा, देखो सेमेस्टर एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछेगा, explain the PV and TS diagram for open cycle gas turbine with with reheater. Clear, तो आपको ये सब बनाना पड़ेगा। ठीक है, ठीक है, फिर देखते हैं इसका टीएस डायग्राम कैसे बनने वाले हैं। तो समझ आ गया Reheater किस पॉइंट पर लगा आपका। तो देखिए यहां पर मैं ड्रॉ करने वाला हूं टीएस डायग्राम।
देखिए टी एच डायग्राम कैसे बनने वाला है आपका, टी एस एंड पी वी, और इससे क्या इफेक्ट होगा, ठीक। ये that is a T S diagram. Okay, देखिए first, first point one two two, one two two process one to two isentropic compressor, process one to two isentropic compressor. तो आप जब टी एच डायग्राम में आइसेंट्रोपिक लाइन ड्रॉ करेंगे तो आपको कैसे मिलेगा, दिस वन वर्टिकल मिलेगा। ये देखिए this is a isentropic line, this is isentropic line one to two. Okay, then two to three, two to three क्या हो रहा है, कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन। क्या हो रहा है आपका, कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन। तो ड्रॉ कीजिए यहाँ पर कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन, कैसे मिलेगा आपको curve, this one, that is point number three, that is point number three, constant pressure heat addition, constant pressure heat addition Q one, constant pressure heat addition Q one. Okay, again आपके पास सेकंड डिवाइस क्या है, टरबाइन। अब टरबाइन क्या है, आइसेंट्रोपिक एक्सपांशन। क्या हो रहा है, isentropic expansion. P two, P three से पी फोर, पी थ्री से पी फोर। तो टरबाइन के केस में क्या होगा, प्रेशर ड्रॉप होगा। टरबाइन के केस में क्या होगा, प्रेशर ड्रॉप होगा। तो मैं यहां पर प्रेशर ड्रॉप करता हूं एक्सपांशन के केस में, ये हुआ that is three to four, three to four, that is point number four, isentropic expansion. Again, again देखिए डायग्राम से, अकॉर्डिंग टू डायग्राम आप टीएच डायग्राम, डायग्राम को देख के बना सकते हैं। इसके बाद कौन सा डिवाइस लगा हुआ आपका, कंबर्सन चैम्बर। और कंबर्सन चैम्बर पर प्रोसेस क्या हो रहा है, four to five constant pressure heat addition. तो हम क्या करने वाले हैं, next step constant pressure heat addition. तो मैं यहां पर अगर कांस्टेंट प्रेशर लाइन ड्रॉ करूं तो आपको कुछ मिलेगा। अब बात आती है कब तक हीट करना है, अब बात आती है कब तक कांस्टेंट प्रेशर हीट, आपका जो टेम्परेचर है मैक्सिमम टेम्परेचर के इक्विवेलेंट हो जाए। That means point number three and point number five, T three is equal to T five, इससे ज्यादा हम हीटअप नहीं कर सकते, ठीक है, इससे ज्यादा हम हीटअप नहीं करते। तो ये रीहीटिंग का केस होता है कि आप कब तक हीटअप करेंगे, उसको हीट करेंगे जब तक आपका टेम्परेचर टी थ्री के इक्विवेलेंट ना हो जाए। तो देखिए अगर यहां पर आप कांस्टेंट टेम्परेचर लाइन ड्रॉ करेंगे, कांस्टेंट टेम्परेचर लाइन अगर मैं ड्रॉ करूंगा तो क्या मिलेगा, ये देखो पॉइंट नंबर थर्ड, ये that is a T is equal to constant, T is equal to constant, clear that. तो पॉइंट नंबर फाइव कहां मिल गया हम, हमें, point number five, this is a point number five, this is a point number five, clear, this is point number five. Five to six, फिर आइए डायग्राम पर फाइव टू सिक्स देखिए, फाइव टू सिक्स क्या है, आइसेंट्रोपिक एक्सपांशन या फिर रिवर्सिबल एडियाबैटिक एक्सपांशन। तो reversible adiabatic expansion that means isentropic flow. तो आइसेंट्रोपिक केसेस में क्या होता है, वर्टिकल लाइन ड्रॉ होगा टीएस प्लॉट पर, तो मैं यहाँ पर वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर देता हूँ। मैं यहाँ पर क्या किया, वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर दिया। That is point number, that is point number six, that is point number six. And six to one, अब क्या करेंगे, जो एग्जॉस्ट गैसेस है हम उसे एटमॉस्फेरिक में ड्रॉ करें। तो आपका जो पॉइंट नंबर वन का प्रेशर क्या था, एटमॉस्फेरिक, और पॉइंट नंबर सिक्स का भी प्रेशर क्या है, एटमॉस्फेरिक। यहाँ हम हीट रिजेक्ट करेंगे, ठीक है। तो आपको प्रोसेस क्लियर हुआ, किस टाइप का वर्क किया, देन, देन इस टीएस प्लॉट कैसे ड्रॉ हुआ, क्लियर। तो देखो वन टू टू हमने क्या दिया, कंप्रेसर वर्क, हमने क्या किया, कंप्रेसर वर्क, ठीक है। यहां पर क्या है आपका एंट्रोपी कांस्टेंट है, clear that. Then two to three constant pressure heat addition, then three to four यहां पर हमें एक मिला W T one turbine work, W T one turbine work, ठीक है। Four to five constant pressure heat addition, that is Q two, P is equal to C, P is equal to C, clear that. Next process जो है आपका फाइव टू सिक्स आइसेंट्रोपिक एक्सपांशन, ठीक है, इसको हम लिखते हैं W T two, T two, okay. And six to one constant pressure heat rejection, constant pressure heat rejection, clear that. अगर ये बात हो गई आपकी आइडियल केस, अगर मैं एक्चुअल केस की बात करूं तो वन टू टू क्या होगा, एक्चुअल केस में हमें याद है कि आपको क्वेश्चन में isentropic efficiency for turbine and compressor दिया रहेगा, तब हम उसे बोलेंगे एक्चुअल साइकिल है। अगर नहीं दिया है तो आइडियल एज्यूम करके आप बना सकते हैं। ये हो जाएगा आपका that is point number two dash, that is point number two dash, and this one is क्या होगा actual, that is point number four dash, that is point number four dash, and four to five क्या हो जाएगा, that is point number six. तो यहां पर मैं लिख सकता हूं आइडियल साइकिल, यहां पर क्या लिख सकते हैं, one two three four five six and one, one two three four five six and one. और एक्चुअल, जब आपको यहां पर एक्चुअल साइकिल के लिए क्या दिया रहेगा, isentropic efficiency for turbine and compressor, तो हम यहां लिख सकते हैं one two dash three four dash five six dash and one, ये आपका एक्चुअल हो जाएगा। तो मेरे ख्याल से आप लोग को यहाँ समझ आ गया कि एक्चुअल और आइडियल क्या है। अब यहाँ पर ड्रॉ कीजिए आप लोग, यहाँ पर ड्रॉ करना है हमें, यहाँ पर हमें ड्रॉ करना है टी एस हो गया आपका, पीवी डायग्राम ड्रॉ करना है। क्या ड्रॉ करना है हमको, पीवी डायग्राम। तो देखिए पीवी डायग्राम कैसे ड्रॉ हो रहा है, This is a PV diagram. Okay, process 1 to 2 हम इनिशिएट से जाएंगे, 1 to 2, 2 to 3, 3 to 4, 4 to 5 और 5 to 6 and 6 to 1। तो 1 टू 2 अब जब हम देखेंगे यहाँ पास तो आपको क्या मिलेगा यहाँ पर, आइसेंट्रोपिक प्रोसेस। ठीक है, कौन सा प्रोसेस है, आइसेंट्रोपिक कंप्रेसर। तो आइसेंट्रोपिक कंप्रेसर के केस में आपको अगर ड्रॉ करना हो तो यहाँ पर क्या मिलने वाला है हमें, हमें यहाँ पर क्या मिलेगा, देखिए that is point number 1, इसको मैं पॉइंट नंबर 1 देता हूं, that is point number 1। 1 to 2 isentropic compression, देखिए 1 टू 2 क्या हो जाएगा आपका, आइसेंट्रोपिक कंप्रेसर। क्लियर, कंप्रेस करेंगे, वॉल्यूम डिक्रीज होगा, प्रेशर इंक्रीज होगा, टेम्परेचर इंक्रीज होगा। 2 to 3, 2 to 3 constant pressure heat addition, 2 to 3 constant pressure heat addition. तो यहां से हम 2 to 3 constant pressure heat addition कर लेते हैं। ठीक है, कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन। अच्छा ये थोड़ा स्मॉल हो गया, इसको लार्ज बना लेते हैं पहले। ठीक है, that is point number 2 यहाँ दे देता हूं मैं, तो ये हो जाएगा आपका पॉइंट नंबर 1 टू 2, 1 टू 2, ये कर्व है, ठीक है, स्ट्रेट लाइन नहीं, कर्व है। ओके, 2 टू 3 क्या हो जाएगा आपका, कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन, ये हो गया constant pressure heat addition, that is a point number 3। यहां तक क्लियर है क्या? 1 टू 2 क्लियर हो गया, देन 2 टू 3 क्लियर हो गया हमें। ये हो गया आपका pressure is equal to constant. अभी हम किस पॉइंट पर पहुंचे, 1 से 2 and 2 to 3। Okay, then 3 to 4, 3 to 4 क्या है आपका, आइसेंट्रोपिक एक्सपांशन। क्या है, 3 टू 4 आइसेंट्रोपिक एक्सपांशन। तो एक्सपांड कीजिए यहाँ पर, तो एक्सपांड करेंगे तो हमको ये मिलेगा, that is point number 4, that is point number 4। Clear हुआ? मैंने वहां पर एक्सपांड किया, दैट मींस वॉल्यूम इंक्रीज हुआ, दैट मींस वॉल्यूम इंक्रीज हुआ एंड प्रेशर एंड टेम्परेचर उस पॉइंट पर डिक्रीज हुआ। यहां तक क्लियर हो गया। देन 4 टू 5, 4 टू 5 की बात करोगे तो सर आप बोलेंगे यहां पास कि कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन हो रहा है, तो अगेन यहां हम क्या करेंगे, constant pressure heat addition heat supply करेंगे, कांस्टेंट प्रेशर हीट सप्लाई करने वाले हैं। तो that is point number 4 to 5, that is point number 4 to 5। Okay, that is point number 4 to 5, that is point number 4 to 5। Clear? Again 5 to 6 क्या बोला जा रहा है यहाँ पास, 5 टू 6 यहाँ पर देखिए डायग्राम पर 5 टू 6 क्या हो रहा है, आइसेंट्रोपिक एक्सपांशन। क्या हो रहा है, आइसेंट्रोपिक एक्सपांशन। तो हम पीवी डायग्राम में आइसेंट्रोपिक एक्सपांशन लाइन ड्रॉ करेंगे तो वॉल्यूम इंक्रीज हो जाएगा, प्रेशर और टेम्परेचर डिक्रीज हो जाएगा। That is point number 6, that is point number 6। And 6 to 1 क्या हो जाएगा आपका, अगेन Constant pressure heat rejection, constant pressure heat rejection, okay, constant pressure heat rejection. तो देखिए यहां पर हम क्या करने वाले हैं, ये हो गया पीवी डायग्राम, पीवी डायग्राम। यहां क्या किए आपने, कंप्रेसर वर्क दिया, यहां पर कंप्रेसर वर्क दिया 1 टू 2, 2 टू 3 हमने क्या किए, कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन दिए, कांस्टेंट प्रेशर हीट एडिशन दिए, that is P equal to C, constant pressure heat addition. 3 to 4 isentropic expansion, यहां पर क्या मिला आपको, टरबाइन नंबर 1 का work done. Okay, then 4 to 5, then 4 to 5 constant pressure heat addition, that is point number 2 Q2, that is point number 2 Q2, है ना। अब देखते हैं 5 टू 6 अगेन एक्सपांशन, तो यहां पर मेरे को मिलेगा टरबाइन T2, और 6 टू 1 क्या हो जाएगा आपका, Q rejection, Q rejection. मेरे ख्याल से आपको डायग्राम क्लियर हो गया होगा, ठीक है, आपको डायग्राम क्लियर। अगर एक्चुअल की बात किया जाए तो एक्चुअल की बात में क्या हो जाएगा, 2 यहाँ इस पॉइंट पर ना आके क्या हो जाएगा, 2 डैश में आ जाएगा, that is a 2 dash, that is 2 dash, ठीक है। तो आप ड्रॉ कर सकते हैं, डॉटेड लाइन से मैं शो कर दे रहा हूँ, that is the 2 dash. और 3 टू 4 क्या हो जाएगा, 3 to 4 dash, 3 to 4 dash. 5 to 6 क्या हो जाएगा आपका, this one is 5 to 6, 6 dash. Clear, actual ideal यहां तक क्लियर हो गया अपने को। अब मेन मुद्दा आता है, हमने रीहीट तो कर दिया, रीहीट तो हमने यहाँ पर कर दिया, हमको यहाँ पर पीवी एंड टीएच डायग्राम इस टाइप के मिल गया। सर इसमें क्या इफेक्ट हुआ, अब आप बोलेंगे सर इसमें हुआ क्या इफेक्ट, मैंने बोला कि यहाँ पर टरबाइन वर्क इंक्रीज हुआ। बताइए मेरे को, जब simple, simple gas turbine cycle की बात किया जाएगा, सिंपल गैस टरबाइन साइकिल की बात किया जाएगा तो हम क्या बोलेंगे बताइए। हम यहाँ पर ये बोल सकते हैं कि प्रोसेस 3 टू 4 ना जाके ये क्या हो जाएगा, ये प्रोसेस यहाँ आ जाएगा। इसको मैं पॉइंट दे देता हूँ ए, पॉइंट ए, क्या दिया, पॉइंट ए। यहाँ पर भी देखिए ये क्या हो जाएगा आपका, ये क्या हो जाएगा, this is point number A हो जाएगा। क्लियर। अगर सिंपल की बात करेंगे तो सिंपल साइकिल क्या होगा, 1 2 3 एंड ए, 1 2 3 ए। मैं यहां लिख देता हूं simple Brayton cycle, Brayton cycle या फिर gas power cycle, Brayton cycle क्या लिख सकते हैं यहां पर, प्रोसेस 1 2 3 ए 1, ये क्या होता है, सिंपल साइकिल। ये क्या हो जाएगा आपका, सिंपल साइकिल। बट विथ, ये क्या है आपका, विथ रीहीटर, ये कौन सा साइकिल आपका पीवी एंड टीएस डायग्राम क्या है, विथ रीहीटर। तो देखिए अब मैंने आपको स्टार्टिंग में एम क्या लिखाया हुआ था, एम क्या था हमारा, ऑब्जेक्टिव क्या था। ऑब्जेक्टिव देखिए यहाँ पर, to increase specific work net of the gas power cycle. And यहाँ पर मैं ये, ये वर्ड लिखा हूं, that is a turbine work increases, turbine work increases. Okay, तो हम इस चीज को, इस चीज को हम कहाँ देखेंगे, T S and PV diagram पर देखने वाले हैं। कैसे, सिंपल समझ आया, 1 2 3 A. Okay, and with reheater की बात करोगे तो 1 2 3 4 5 6 1। तो आपको यहां पर दिख रहा होगा कुछ, यहां पर देखिए, ये देखिए, ये जो, ये जो एक्स्ट्रा वर्क हमें मिल रहा है, that is a turbine work, that is turbine work. समझ आ रहा है क्या मिला आपको, जो एक्स्ट्रा वर्क मिला है, ये जो आपको जो शैडो एरिया दिख रहा है, that is a turbine work, extra turbine work, फिर या फिर एक्स्ट्रा स्पेसिफिक वर्क मैं लिख सकता हूँ। क्या लिख सकते हैं यहाँ पर, ये जो दिख रहा है आपको extra specific work. Clear? Simple में देखे जाएंगे तो 1 2 3 4 A, but with reheater की बात करोगे डायग्राम ऐसे मिलेगा, तो आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा वर्क यहाँ पर मिलने वाला है। क्लियर? अगर ओपन सिस्टम की बात करेंगे तो आपका अगर डायग्राम बनाया जाए तो कैसे बनने वाला है, ये देखिए, ये देखिए, दिस इज अ, ये जो है आपका टरबाइन वर्क हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, टरबाइन वर्क, ठीक है, विदाउट रीहीटर। और विथ रीहीटर में ये वाला जो कंसेप्ट है, ये वाला वर्क जो है ऐड हो गया, ये वाला वर्क क्या हो गया आपका, ऐड हो गया। तो हम बोल सकते हैं यहाँ पर heat work net for turbine will increases. Clear that? आप इस डायग्राम में भी देखेंगे तो आपको भी यहाँ पर दिखेगा, ये जो टर्म्स दिख रहे हैं यहाँ पर, दिस इज, ये पोर्शन आपका डायग्राम में इंक्रीज हुआ। मेरे ख्याल से ये कंडीशन आप लोग को क्लियर हो गया कि क्या होने वाला है। ओके, अब देखते हैं इसका इफेक्ट क्या-क्या हुआ। तो हम लिखेंगे next point, next point, effect of, effect of reheater, reheating लिख लीजिए, इफेक्ट ऑफ रीहीटिंग।
Effect of reheating first. अब देखिए क्या क्या इस कंडीशन में हुआ। देखो आइडियल और ये सिंपल और विथ रीहीट को आपको कंपेयर करना है। सिंपल में देखिए वन टू टू कंप्रेशन वर्क है, ठीक है, एंड विथ में भी क्या हो रहा है, विथ रीहीटर में भी क्या है, वन टू टू कंप्रेसर। तो आपका कंप्रेसर वर्क चेंज हुआ क्या, तो no change in compressor work, पहला point. Okay, second, Q addition two to three in without reheater and with reheater two to three and four to five. कहने का मतलब यहां पर हीट सप्लाई भी मैक्सिमम हुआ, फिर इंक्रीज हुआ। Clear that. Next हम देखते हैं टरबाइन वर्क की बात करते हैं। टरबाइन वर्क क्या, one two sorry three to A, ये किसके लिए हो जाएगा, simple Brayton cycle. But with reheater के केस में क्या होगा, अगेन ये हीट मिले, वर्क मिलेगा, देन फिर क्या होगा three to four and five to six, यहां पर भी आपका वर्क डन इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। और हीट रिजेक्शन की बात करते हैं तो सिंपल में क्या होगा, A to one, but but आपका विथ रीहीटर में क्या होगा, सिक्स टू वन, तो यहां पर हीट रिजेक्शन भी क्या हो गया, इंक्रीज होगा। अब बात करते हैं mean temperature of heat addition. Mean temperature of heat addition first case में देखेंगे तो इस पॉइंट में क्या हो रहा है, mean temperature of heat addition without reheater, with reheater में क्या होगा, कुछ अमाउंट ये इंक्रीज हो गया, तो रीहीटर में क्या होगा, mean temperature of heat addition क्या होगा, इंक्रीज होगा। सिमिलर टू आपका जो heat rejection, mean temperature of heat rejection जो है ये भी आपका इंक्रीज होने वाला है। तो देखिए, तो मैं पॉइंट लिख रहा हूं, फर्स्ट पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट क्या हो जाएगा आपका, फर्स्ट पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट क्या हो रहा है, compressor work, compression work, compression work या फिर कंप्रेसर वर्क लिख सकते हो, ठीक है। Compression work remain, remains same, इसको कंप्रेशन लिख सकते हैं या फिर कंप्रेसर लिख लो, ठीक है। कंप्रेसर लिखोगे तो क्या हो जाएगा, ये कंप्रेसर, ठीक है, okay. Second point, second point, turbine work क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, तो turbine work, turbine work increase, turbine work क्या हुआ, इंक्रीजेस। हम तो हम बोल सकते हैं total net work, total net work, work output of cycle या फिर of gas turbine cycle, gas turbine cycle will increase, will increase, ठीक है। पॉइंट नंबर थर्ड हो गया। Fourth point number four, heat supply, heat supply क्या हुआ, इंक्रीज हो गया। तो हम पॉइंट नंबर फोर क्या लिख सकते हैं, heat supply, heat supply to system या फिर to gas gas turbine cycle will increase, heat supply will increase, increases. Okay, and point number five, W मतलब कि heat rejection, heat rejection will also increases. ठीक है, ये पॉइंट क्लियर हुआ। नेक्स्ट पॉइंट और क्या बोल सकते हो, point number six, mean temperature of, mean temperature of heat addition, mean temperature of heat addition क्या हो रहा है भाई, इंक्रीज हो रहा है। Mean temperature, mean temperature of heat addition is will increases. Clear. Next point number seven, point number seven क्या लिख सकता हूं मैं, mean temperature of heat rejection is also increases. यहां तक क्लियर हुआ। तो देखिए जब mean temperature of heat addition increase हो रहा है and mean temperature of heat rejection भी इंक्रीज हो रहा है, mean temperature of heat addition and mean temperature of heat rejection increase हो रहा है, तो आपका थर्मल इफिशियंसी क्या होगा, स्लाइटली डिक्रीजेस। अब मैं हंड्रेड परसेंट नहीं बोल रहा हूं, यहां पर बोल रहा हूं स्लाइटली डिक्रीजेस। ओके, ठीक है। तो ओवरऑल इफेक्ट जो हुआ आपका रीहीटर के केस में क्या हुआ, कंप्रेशन वर्क कांस्टेंट हो गया, टरबाइन वर्क इंक्रीज हो गया, heat supply and heat rejection क्या हो गया आपका इंक्रीज हो गया, and mean temperature of heat addition and mean temperature of heat rejection क्या हो गया, इंक्रीज हो गया, और थर्मल एफिशिएंसी स्लाइटली डिक्रीज हो गया। क्लियर। तो ये आपको इफेक्ट देखने को मिलेंगे आपको कहाँ, रीहीटर के केस में। ठीक, तो बताइए अब, अब नेक्स्ट पॉइंट आप लोग बताएंगे कि बेसिक जो है आपको थर्मल एफिशिएंसी की बात किया जाए, मैं अभी आइडियल की बात करूंगा, फिर उसके बाद एक्चुअल की बात करेंगे। ठीक है, तो परफेक्ट। अच्छा, इस पॉइंट एक पॉइंट और ऐड कर लीजिए यहां पर, point number eight, point number eight, perfect reheater, perfect reheating क्या हो जाएगा, परफेक्ट रीहीटिंग के केस में देखिए T three is equal to T five, क्या होगा, T three is equal to T five. Okay, तो मैं यहां पर लिख सकता हूं perfect reheating is equal to T three is equal to T five. इससे ज्यादा हम हीट नहीं कर सकते, इससे ज्यादा हम हीट नहीं कर सकते। ठीक है, तो नेक्स्ट देखिए, अब मैं आप लोगों को पूछ रहा हूं, जैसे कि फर्स्ट आपको निकालना है थर्मल thermal efficiency of gas power plant plant with with reheater with reheater with reheater ठीक है। तो बेसिक फॉर्मूला क्या है अपने पास, thermal efficiency is equal to क्या होता है, W net upon heat supply, W net upon heat supply. आपको याद करने की कोई जरूरत नहीं, आप डायग्राम देखेंगे डायरेक्ट आप लिख सकते हैं क्या क्या हो रहा है। तो सेकंड क्या हो गया, डब्ल्यू नेट निकालना है अपने को, तो W net, W net is equal to W T minus W C, W T minus W C. तो W T is equal to क्या हो जाएगा भाई, W T is equal to, देखिए यहाँ पास डायग्राम में देखिए आप डायग्राम में बताइए मेरे को कि W T is equal to क्या होगा। डायग्राम देखो, A W T one and W T, तो higher energy minus lower energy, that means H three minus H four plus H five minus H six, H three minus H four and H five minus H H six. इस पॉइंट पर देखिए मैं कुछ और बता रहा हूं। अच्छा, प्रेशर सर का कंडीशन बता देता हूं यहां पर। यहां पर देखिए पी टू पी वन क्या है आपका, P one is equal to आपके पास है P six, P one is equal to P six, okay, पहला पॉइंट। सेकंड पॉइंट, सेकंड पॉइंट यहां पर हम क्या लिख सकते हैं, P two is equal to P three, P two is equal to P three, okay. और एक और प्रेशर लाइन मिल रहा है, इस प्रेशर इस, इसको देखो पी मैक्सिमम बोलता हूं मैं इसको, that is a P minimum, और सेंटर में उसको पी इंटरमीडिएट, पी इंटरमीडिएट। तो P one is equal to P six is equal to P minimum लिख सकते हैं, हाँ सर लिख सकते हैं। P two is equal to P three, ये क्या होगा, पी मैक्सिमम लिख सकता हूं मैं, हाँ सर लिख सकते हैं। P intermediate, intermediate pressure is equal to क्या होगा, intermediate pressure is equal to देखिए P four and P five, P four and P five, तो that is P four is equal to P five. तो ये आप इसको रिमाइंड करना, क्वेश्चन करेंगे तो आपको समझ आने वाला है, ठीक है। तो हम कहाँ थे, हम यहाँ थे कि टरबाइन वर्क क्या होगा, three to four and five to six. तो मैं क्या लिखने वाला हूं देखिए, three to four H three minus H four plus H five minus H six, H five minus H, because T three is greater than T four and T five is greater than T six, T five is greater than T six. तो फाइनली मैं लिखूंगा आइडियल कंडीशन के लिए सी पी कॉमन आ गया सबसे, T three minus T four, T three minus T four plus T five minus T six, T five minus T six, ये हो जाएगा टरबाइन वर्क। कंप्रेसर वर्क की बात करते हैं तो कंप्रेसर वर्क क्या हो जाएगा, अकॉर्डिंग टू डायग्राम, आप सिर्फ और सिर्फ डायग्राम में ध्यान दीजिए, डायग्राम से ही हम क्या निकाल सकते हैं, compressor work, heat supply, heat rejection, turbine work सभी निकाल सकते हैं। तो कंप्रेसर वर्क क्या है, वन टू टू प्रोसेस होता है, तो H two minus H one हो जाएगा, H two minus H one हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, H two minus H one, क्या लिख सकते हैं, C P T two minus T one, C P T two minus T one. Okay, clear. Then third point, third point हम यहां लिखने वाले हैं हीट सप्लाई। हीट सप्लाई, तो टोटल हीट सप्लाई क्या होगा, Q added is equal to Q one plus Q two. और क्यू वन क्या है आपका, according to diagram, according to diagram आप देखेंगे Q one and Q two, तो देखिए यहां पर क्यू वन क्या हो रहा है, टू टू थ्री, तो क्या लिख सकते हैं, H three minus H two, clear that. And Q two is equal to क्या होगा, H five minus H four, H five minus H four, okay, H five minus H four, H five minus H four. तो देखिए ये हो जाएगा H three minus H two plus H five minus H four, H five minus H four, okay. तो यहाँ पर सी पी क्या हो जाएगा, सी पी कॉमन निकालेंगे तो T three minus T two plus T five minus T four, ये हो गया आपका हीट सप्लाई। ये क्या हो गया, हीट सप्लाई। अगेन अब पॉइंट नंबर फोर की बात करता हूं मैं, पॉइंट नंबर फोर लेते हैं हीट रिजेक्शन। क्या लेते हैं अपन, हीट रिजेक्शन। तो हीट रिजेक्शन क्या हो जाएगा, हीट रिजेक्शन क्या हो जाएगा आपका, प्रोसेस क्या है, six to one, six to one. तो हीट रिजेक्शन क्या होगा, H six minus H one. तो Q rejection is equal to H six minus H one, that means C P T six minus T one. तो ये आप निकाल सकते हैं अकॉर्डिंग टू डायग्राम। अब सभी की वैल्यू यहाँ पुटअप कर दो तो फाइनली आपको क्या मिल जाएगा, डब्ल्यू नेट। तो W net is equal to थर्मल एफिशिएंसी मिलेगा, ठीक है। W net is W T one W T two minus W C upon heat supply Q one plus Q two. तो कहने का मतलब ये हुआ कि अगर आपको क्वेश्चन में दिया रहेगा तो सभी पॉइंट का टेम्परेचर अगर निकाल सकते हैं तो वहां से हम थर्मल एफिशिएंसी इजली सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर है? मेरे ख्याल से आपको एक कंसेप्ट क्लियर हुआ कि आपका रीहीटिंग कैसे वर्क करता है, आपका रीहीटिंग कैसे वर्क करता है। क्लियर? ठीक है, नेक्स्ट हमें देखते हैं कितना मिनिमम मैक्सिमम वर्क हमें मिल सकता है, उसका कंडीशन देखेंगे। ठीक है, ओके।